Hello friends, Java language सीखने की इस जर्नी में आज हमारा डे फाइव यानी कि लेक्चर नंबर फाइव है और इससे पहले हमने चार वीडियोस कंप्लीट किए हैं। वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने उन चार वीडियोस को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप इस प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को देख लीजिए, क्योंकि वो आपके बेसिक को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे जो आपकी पूरी थ्रू आउट the journey काम आने वाला है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अब देखिए, अभी हमारी बस चल रही है। अब हम नेक्स्ट स्टेशन जहां पे हम उतरेंगे वहां से हम अपना एक्चुअल प्रोग्राम बनाना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो अभी आप बस के अंदर हो। बस के अंदर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताना चाहता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी बताना चाहता हूँ जो आपके आगे बहुत काम आने वाली है। अदरवाइज क्या होगा, मैं आपको घूमने वाली जगह पे उतार दूंगा और फिर मैं कहूँगा आप घूम लो, आपको पता ही नहीं है कहाँ कहाँ घूमना है। यहाँ पे दीवार पे ये कलर किया हुआ है, इसका क्या मतलब है, यहाँ पे राजा की मूर्ति बनाई हुई है, ये राजा कौन थे, ये राजा ने क्या किया, वो आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। इसलिए ये सारी चीजें जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ ये आपके फंडामेंटल को मजबूत करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं आज की क्लास। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने क्या कहा कि Java क्या है। Java एक लैंग्वेज है। काम क्या है Java का? Java का काम है कंप्यूटर से बातचीत करना। अगर एक ह्यूमन कंप्यूटर से बातचीत करना चाहता है तो उसको कंप्यूटर की कोई ना कोई भाषा आनी चाहिए और उन्हीं भाषाओं में से एक भाषा है Java. अब क्योंकि ये एक लैंग्वेज है, इंग्लिश भी एक लैंग्वेज है, तो इंग्लिश लैंग्वेज किन से मिलकर बनी होती है? इंग्लिश लैंग्वेज मिलकर बनी होती है अल्फाबेट से प्लस ग्रामर से, करेक्ट? आप कहोगे सर बात तो सही है। यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर क्या होती है, दो चीज होती है। एक होते हैं अल्फाबेट, जो अब ये होते हैं अल्फाबेट क्या होते हैं, अगर मैं स्क्रीन में नीचे दिखाऊं तो ये A B C D E F G ये होते हैं। अल्फाबेट से मिलके क्या बनते हैं, वर्ड्स बनते हैं, और उन वर्ड्स से हम कुछ ना कुछ उसके ऊपर ग्रामर लगाते हैं और ग्रामर लगाने के बाद में हमारे पास एक प्रॉपर सेंटेंस बनता है जिसका कोई ना कोई मीनिंग होता है, करेक्ट? यानी कि कोई भी एक लैंग्वेज हो उसके जो मेन पार्ट है उनमें क्या आता है, एक तो आता है Alphabets प्लस ग्रामर्स के रूल। इनको अगर अपन प्रॉपरली सही से लगाएंगे, Alphabets को अगर आप सही से मिलाओगे तो एक प्रॉपर वर्ड बनेगा, वर्डों को आप सही से अरेंज करोगे तो आपकी एक ग्रामर के रूल के अकॉर्डिंग तो आपका एक प्रॉपर सेंटेंस बनेगा। जैसे कि आपको कहना है कि मुझे खाना खाना है, अब इसके अंदर कई सारी टर्मिनोलॉजी है, मुझे खाना खाना है। अब आप ऐसे करोगे खाना मुझे खाना है, इसका क्या मतलब हुआ, लोग नहीं समझेंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास वर्ड तो प्रॉपरली है, आपने अल्फाबेट से वर्ड तो प्रॉपरली बना लिए, लेकिन वो सेंटेंस नहीं बन पाया। क्यों नहीं बन पाया? क्योंकि आपने ग्रामर के रूल्स को ध्यान नहीं रखा। इसी तरीके से Java लैंग्वेज के अंदर भी Alphabets होते हैं। अब आप इनको चाहे Alphabets को चाहे वर्ड्स को, ये आपके ऊपर है, लेकिन मेरे ख्याल से आप इनको Alphabets के अकॉर्डिंग याद रखिए। Java के अंदर क्या होंगे, Alphabets होंगे। यहाँ पे मैं लिखता हूं इन्हीं को आप वर्ड्स भी कहिए जो भी है, क्योंकि वर्ड्स क्या होते हैं, कई सारे होते हैं, लेकिन Java के अंदर ये इतने ही वर्ड्स है, तो आप इनको बेटर है अल्फाबेट कहिए। इन अल्फाबेट पे हम कुछ ग्रामर के रूल लगाएंगे और इनसे अपना क्या बनेगा, Java के अंदर एक सेंटेंस बनेगा, ठीक है। और ये सेंटेंस जब हम अपनी मशीन को देंगे तो मशीन इसको समझ के अपना आउटपुट दिखा देगी। यानी कि अगर आपको एक कैलकुलेटर का सॉफ्टवेयर बनाना है तो आपको पूरे ऐसे सेंटेंस लिखने होंगे। कैसे सेंटेंस, जैसे आपको लिखना होगा कि I will provide you two number, ठीक है, ये आप Java लैंग्वेज के अंदर लिखोगे, ठीक है। ये क्या है, ये एक एक है, आप Alphabets मानिए या वर्ड्स मानिए। इंग्लिश के अंदर आप ये वर्ड्स होते हैं, Java के अंदर इनको अपन Alphabets बोलेंगे, ठीक है। और Alphabets को अपन प्रॉपर नाम जो Java के अंदर दिया गया है वो क्या है, keywords है, इसके ऊपर अपन बाद में जाएंगे। लेकिन जो ये अल्फाबेट है जो आपने ये अभी लिखा है इतना सारा, ये इन्हीं में से कोई ना कोई होगा। तो अब आप कहोगे सर जैसे हमने A B C D E F G याद किया था, हमें ये भी याद करना पड़ेगा? नहीं, आपको याद नहीं करना पड़ेगा। अभी आप सिर्फ मेरी बात ध्यान से सुनिए। तो देखिए अपन भी अगर आपको एक कैलकुलेटर का प्रोग्राम बनाना है, सॉफ्टवेयर बनाना है और उसको अपनी प्लेन Java लैंग्वेज के अंदर लिखना है, तो आप कैसे लिखोगे कि I will provide you two number, फिर आप लिखोगे इनको ऐड करना है, ऐड करने के बाद जो भी रिजल्ट आए वो हमें आउटपुट में दिखाना है। अब ये क्या है, प्लेन इंग्लिश है। इसी तरीके से अपन प्लेन Java के अंदर भी इन्हीं वर्ड्स को, इन्हीं Alphabets को काम में लिखते हुए सेंटेंस लिखेंगे। अब अगर इसी सेंटेंस में कोई अगर ग्रामरली मिस्टेक होगी तो Java हमें कह देगा कि भैया आपने कोई ना कोई ग्रामर की मिस्टेक की है, इसलिए आप इसको प्रॉपरली सही करो। कहने का मेरा मतलब क्या हुआ कि कोई भी लैंग्वेज हो उसके बिल्डिंग्स ब्लॉक्स में क्या आता है, एक आते हैं Alphabets प्लस आते हैं कुछ ग्रामर्स के रूल्स। उन्हीं को अगर आप प्रॉपरली काम में लोगे तब आपका जाके एक प्रॉपर सेंटेंस बनेगा, एक वैलिड सेंटेंस बनेगा। अगर आपने ग्रामर्स के रूल्स को ध्यान में नहीं दिया, अगर आपने Alphabet सही से नहीं अरेंज किए, तो आपका सेंटेंस इनवैलिड होगा, जिसका कोई मतलब नहीं होगा। तो अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ प्रॉपर डेफिनेशन, वो आप ध्यान से सुनिए, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल प्लेन देसी भाषा में समझाना चाहता हूँ ताकि कभी आपको यह ना लगे कि आप कंप्यूटर की भाषा सीख रहे हो। तो ध्यान से सुनिए कि इंग्लिश के अंदर हम बोलते हैं Alphabets, ठीक है, और Java लैंग्वेज के अंदर हम बोलते हैं keywords, करेक्ट। चलिए अब आप ये मत गूगल कीजिए कि असल के अंदर ये है, सर ने हमें ये बताया, नहीं नहीं, अभी आपको जो मैं बोल रहा हूँ आप उसी पे यकीन कीजिए। यकीन मानिए जिस दिन आपका लेक्चर एंड वाला होगा उस दिन ना तो आपको इंटरव्यू की तैयारी करनी पड़ेगी, ना आपको कुछ और करना पड़ेगा, आपको कहीं पर भी आप अटकोगे नहीं। तो देखिए इंग्लिश के अंदर क्या होते हैं, Alphabets होते हैं, और Java के अंदर होते हैं keywords.
ठीक है। अब English के अंदर कितने अल्फाबेट है? छब्बीस अल्फाबेट है। लेकिन Java के अंदर जो कीवर्ड है, यहाँ पे मैंने आपको अड़तालीस keywords दिखाए हैं। इनके अलावा भी कुछ keywords है, कुछ नए आते रहते हैं Java के वर्जन के साथ में। आपको सारों को याद नहीं करना है। जब भी आपको पता करना है कि Java के अंदर कितने keywords है, जिस टाइम पे आप वो वीडियो देख रहे हो उस टाइम पे आप इसको गूगल पे कर लीजिए। इनसे फर्क नहीं पड़ता है कि Java के अंदर अड़तालीस है, पचपन है, पचास है, हम एक एक सब जानेंगे, ठीक है। तो अब देखिए मैंने क्या कहा कि English के अंदर उनको अल्फाबेट बोलेंगे, Java के अंदर उनको कीवर्ड बोलेंगे। अब तो अब हम keywords वर्ड का एग्जैक्ट मतलब जानते हैं। तो देखिए ध्यान से पढ़िए डेफिनेशन को कि in Java the term keywords refer to the reserve words that have pre defined meaning. यानी कि जो ये वर्ड्स हैं ये क्या है, ये Java ने हमको प्रोवाइड किए और इनका कोई ना कोई मतलब होता है। जैसे इसको अपन ए बोलते हैं, इसका कुछ अलग काम होता है, इसको बी बोलते हैं, इसको सी बोलते हैं। मैं बोलता हूँ आपको एप्पल की स्पेलिंग लिखनी है तो आप क्या लिखोगे, A double P L E. आप ऐसे लिखोगे कि B double P L E, कहोगे नहीं सर ये एप्पल की स्पेलिंग है, नहीं ये बेपल की है, पता नहीं किसकी स्पेलिंग है। इसी तरीके से keywords क्या होते हैं, Java ने हमको कुछ वर्ड्स प्रोवाइड किए हैं, ये क्या है, ये Java ने हमको प्रोवाइड किए, तो इनको क्या बोलते हैं, प्री डिफाइंड वर्ड्स। तो इनको क्या बोलते हैं, रिजर्व वर्ड्स बोलते हैं, ठीक है, जिनका कोई ना कोई मतलब है। अगर अपन एब्स्ट्रैक्ट अपने सेंटेंस के अंदर कहीं लिखते हैं Java की, जब अपन Java के अंदर अपना कोड लिखेंगे, अपनी बातचीत लिखेंगे, अगर वहां पे एब्स्ट्रैक्ट वर्ड आप लिखते हो तो इसका कोई ना कोई मतलब होता है, ठीक है। वो कंप्यूटर जानता है, अपने को अभी नहीं समझना है, मैं आपको बताऊंगा इसका मतलब क्या होता है। लेकिन इनमें से अगर आप कोई भी वर्ड लिखते हो तो कंप्यूटर के लिए उसका कोई ना कोई एक मतलब होता है, तो इसको अपन उल्टा सीधा हर कहीं नहीं लिखेंगे, ठीक है, वरना तो आप बैंक का सॉफ्टवेयर बना रहे हो, आपका लॉन्च होने से पहले बैंक हैक हो गई। तो एक बार मैं फिर से आपको मतलब बताता हूँ कि keywords क्या होते हैं। कुछ रिजर्व वर्ड्स होते हैं। रिजर्व मतलब कि पहले से ये रिजर्वेशन, जैसे टिकट का रिजर्वेशन होता है कि भाई ये सीट फिक्स है, वैसे ही ये वर्ड है, इनका मीनिंग फिक्स है, आप इनका मीनिंग चेंज नहीं कर सकते। जिनका कुछ ना कुछ मीनिंग है, ये मीनिंग किन्होंने डिफाइन किया, ये Java लैंग्वेज के डेवलपर ने डिफाइन किया, ठीक है। These words are part of Java language syntax. Syntax यानी ये ग्रामर के पार्ट होते हैं और can not be used as identifier. ये लाइन है, ये आप छोड़ दीजिए, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। और इनका क्या होता है, उस कोई ना कोई पर्पज होता है, कोई ना कोई इनका मीनिंग होता है। अब आप डेफिनेशन के अंदर वो गोलमोल हो गए होंगे कि सर आप क्या समझा दिए, कुछ भी नहीं समझाया। Alphabets क्या होते हैं, English ने हमको प्रोवाइड किए। keywords क्या होते हैं, Java ने प्रोवाइड किए। जो कीवर्ड आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हो इनका कोई ना कोई मतलब होता है, तो आप इनको हर कहीं यूज में नहीं ले सकते। इनको यूज में लेते समय आपको प्रॉपर ग्रामर आनी चाहिए। अगर आपको प्रॉपर ग्रामर आती है और हर एक वर्ड का मीनिंग पता है तभी आप इनको काम में लीजिए, अदरवाइज इनको काम में मत लीजिए। अब आपका क्वेश्चन आएगा, सर यहाँ तो आपने पचास लिख दिए हैं, मुझे कैसे याद रहेगा? तो मैंने आपको याद रखने के लिए बोला है क्या? नहीं बोला ना। आज तक मैंने आपको कुछ भी चीज़ याद रखने के लिए बोली है? नहीं बोली ना, तो टेंशन क्यों ले रहे हो, फिर मैं किस लिए हूँ, ठीक है। तो अब मैं थोड़ा सा नीचे चलता हूँ और एक टर्मिनोलॉजी आपको और सुनने को मिलेगी, लिटरल।
अब ये लिटरली वाला नहीं है कि वो सचमुच लिटरली तुम मुझसे प्यार करते हो, नहीं नहीं मैं तो नहीं करता, ये वो वाला लिटरल नहीं है, ये दूसरा है। तो देखिए इसका मतलब क्या होता है कि कभी कभी क्या होता है कि कुछ वैल्यू अपने पास फिक्स होती है। कुछ वैल्यू फिक्स होने का मतलब क्या हुआ, जैसे आप मैथमेटिक्स ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो, वहां पे पाई की वैल्यू हमेशा फिक्स होती है। कितनी होती है, तीन पॉइंट एक चार। तो जो वैल्यू फिक्स होती है, ठीक है, कोड के अंदर जब हम उसको डायरेक्टली वही वैल्यू लिख देते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने डायरेक्टली दस लिख दिया तो ये वैल्यू क्या है, फिक्स है। यहाँ पे मैंने ए लिख दिया, ये वैल्यू क्या है, फिक्स है। तो इनको बोलते हैं अपन लिटरल, ठीक है। जो फिक्स वैल्यू होती है, अगर आपको कोड में उसको आपने लिख दिया है, हार्ड कोड कर दिया है, तो उसको बोलते हैं लिटरल। जैसे लिटरल का मतलब क्या हुआ कि एक फिक्स वैल्यू जो अपन अपने सोर्स कोड के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। It is a way to express value directly in the code. अब जैसे आपने कहा कि आपको एक इंटीजर लिखना है, ठीक है, इंटीजर की वैल्यू है टेन, तो वो आप कोड के अंदर कैसे लिखोगे, सिंपली टेन लिख दोगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको लिखना है three point one four pi की वैल्यू, तो उसको अपन कैसे लिखेंगे, थ्री पॉइंट वन फोर लिखेंगे, ना कि डायरेक्टली थ्री लिखेंगे। तो इन सबको क्या बोलते हैं, लिटरल्स बोलते हैं। लिटरल का मतलब क्या हुआ, एक फिक्स्ड वैल्यू, ठीक है। अब जैसे लिटरल्स कई तरीके के होते हैं, आपको नहीं ध्यान नहीं देना। इंटीजर लिटरल होते हैं, फ्लोटिंग लिटरल होते हैं, कैरेक्टर होते हैं, स्ट्रिंग होते हैं, बूलियन होते हैं, नल होते हैं। अब जैसे मैंने आपको कहा कि ट्रू फॉल्स क्या है, तो आपको कहोगे सर ये बूलियन है, लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि ये बूलियन है लेकिन आपको इसको स्ट्रिंग लिटरल में लिखना है, तो आपको क्या करना होगा, इसको डबल कोट्स में लिख देना होगा। ये आपको अभी नहीं समझना है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। यानी कि लिटरल का मतलब क्या होता है, एक फिक्स्ड वैल्यू और प्लस उसको अपन किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं अपने कोड के अंदर, उसको बोलते हैं लिटरल। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं इस लेक्चर को ज़्यादा बड़ा और कंफ्यूजिंग नहीं करना चाहता। क्यों? क्योंकि ये क्या एक छोटा सा लेक्चर था जिसमें मैं आपको एक बेसिक बताना चाह रहा था। ये टर्मिनोलॉजी, keywords, लिटरल्स, आइडेंटिफायर, ये अपन आगे पूरी जर्नी में काम मिलेंगे, ठीक है। और मैं आपको छोटे छोटे वीडियोज के अंदर हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करना चाहता हूं, जिससे आपको कहीं पर भी कभी भी दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। तो फ्रेंड्स अब हमारी बस आगे रुकेगी, जहां पे हम एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को जानेंगे, डेटा टाइप्स को, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी आप पानी वानी पी लीजिए और अपने पाँच मिनट में बस रुकने वाली है, फिर मैं आपको डेटा टाइप समझाऊंगा। आज के इस सफ़र में हमने क्या सीखा कि keywords क्या होते हैं Java के अंदर। देखिए कुछ वर्ड्स होते हैं जो Java ने ऑलरेडी अपने लिए रिजर्व कर रखे हैं, ठीक है, जो लैंग्वेज के अंदर ऑलरेडी उन्होंने Java के जो डेवलपर्स थे उन्होंने दे दिया है। इनका काम क्या होता है, इनका कोई ना कोई एक मीनिंग होता है जो कि हमें अपनी बात लिखने में हेल्प करेंगे। जैसे मुझे खाना चाहिए, तो खाने में क्या है, फूड है और चाहिए, ये दो वर्ड है। अगर ये दो वर्ड अपने को यूज करने आते हैं तभी हम दूसरों को जाके बोल पाएंगे देखो मुझे भूख लगी है, मुझे खाना चाहिए, मैं आपसे नफरत करता हूँ। इसमें आपको नफरत वर्ड का मतलब पता होना चाहिए कि नफरत को कहाँ काम में लेना है। पता चला आप अपनी बीवी के सामने बोल दिए कि मैं आपसे नफरत करता चा-, करना चाहता हूँ, भले आप तो ये कह रहे थे कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, लेकिन मुँह से नफरत निकल गया, तो फिर अगले दिन आप हॉस्पिटल में दिखोगे। तो इसी तरीके से Java ने हमको अपनी बात कंप्यूटर को समझाने के लिए कुछ वर्ड्स दिए हैं, इनका हमको प्रॉपर मीनिंग आना चाहिए, मीनिंग के साथ साथ इनको कब कहाँ पे यूज करना है वो भी हमको आना चाहिए, तभी आप क्या होंगे कि प्रॉपर Java लैंग्वेज बोल पाएंगे और कंप्यूटर उसको समझ पाएगा, ठीक है।
तो keywords क्या होते हैं? रिजर्व वर्ड्स होते हैं जिनका कोई ना कोई मीनिंग होता है, ठीक है, जिनका कोई ना कोई पर्पज होता है। जैसे अपने पास इंग्लिश के अंदर Alphabets होते हैं, एक लैंग्वेज के अंदर दो मेन चीज होती है, Alphabets प्लस ग्रामर। इसी तरीके से Java के अंदर क्या है? Keywords plus grammar. उसके बाद में हमने जाना कि लिटरल्स क्या होते हैं। लिटरल्स होते हैं कोई भी एक फिक्स्ड वैल्यू को हम अपने प्रोग्राम के अंदर किस तरीके से लिखते हैं, ठीक है। जैसे एक फिक्स्ड वैल्यू है, आपके पास एक इंटीजर, आपके पास आपको टेन आपको दिया हुआ है कि ट्रू और फॉल्स। अब ट्रू और फॉल्स एक्चुअली में बुलियन होते हैं। अब आपको कह दिया कि नहीं, इसको आप स्ट्रिंग लिटरल बनाइए, तो उसको अपन कैसे करेंगे? आपको दिया हुआ है थ्री पॉइंट वन फोर, इसको बोल दे कि आपको इसको इंटीजर लिटरल बनाना है। तो लिटरल का मतलब क्या हुआ? एक फिक्स्ड वैल्यू को अपन कोड के अंदर किस तरीके से लिखते हैं उसको बोलते हैं अपन लिटरल्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब मैं इस वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। इन दो टर्मिनोलॉजी का आपको मतलब जानना बहुत जरूरी है और आपको अब मैं एक एक इन सारे वर्ड्स का मतलब समझाऊंगा जैसे जैसे हम अपनी सीरीज के अंदर आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घबराइए बिल्कुल भी नहीं कि ये पता नहीं ये आपने आज सर ने ये इतने सारे वर्ड्स क्या दिखा दिए, कुछ भी नहीं दिखाया, मैं सिर्फ आपको अभी बेवकूफ़ बना रहा हूँ, डरा रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर।